Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, how are you all? I hope you all are doing well. So आज का study vlog थोड़ा स्पेशल है एंड आज मैं अपना फुल डे रूटीन आपके साथ शेयर करूंगी एंड टाइम भी साथ साथ में बताऊंगी कि कितनी देर में मेरा कौन सा टास्क कंप्लीट हो जाता है। सो, काफ़ी ट्राई किया है मैंने वीडियो को आपके लिए हेल्पफुल वे में रिप्रेजेंट करने का। So let's start the video. So आज की सुबह मेरी हुई है फाइव थर्टी पे, क्योंकि मम्मी घर पे नहीं है तो काफ़ी सारा काम मुझे खुद ही करना है, तो इस वजह से थोड़ा जल्दी उठी हूँ ताकि सब कुछ सही से मैनेज हो जाए। फिर मैंने अपने डेली रूटीन के काम निपटाए हैं। उसके बाद अपने लिए मैंने चाय बनाई। चाय पीने के बाद मैंने नहा लिया था एंड इस टाइम तक जितने काम थे ज़रूरी के वो सब कंप्लीट हो गए थे एंड अराउंड आठ बजे से मैं पढ़ने बैठ गई हूँ। तो सबसे पहले स्टार्ट करूँगी डेली करंट अफेयर की वीडियो से। तो मैं सोर्स भी साथ में शेयर कर रही हूँ ताकि आप सबके लिए भी सही रहे। तो अप्रैल से मैंने डेली बेसिस पे करंट अफेयर करना स्टार्ट किया है एंड एंड अपकमिंग जितने भी एग्जाम्स हैं उनके लिए आप अप्रैल से अगर करोगे तो काफ़ी रहेगा। फिर नेक्स्ट मैं करती हूँ इंश्योरेंस अवेयरनेस की क्लास। तो ये ऑलमोस्ट मेरा कंप्लीट होने ही वाला है, बस एक क्लास रहती है जो आज हो जाएगी। उसके बाद मैं रिवीजन करूँगी एंड थोड़े बहुत जो नोट्स बनाने हैं वो सब बनाऊँगी। तो बैंकिंग एग्जाम्स अगर आप टारगेट कर रहे हो तो इंश्योरेंस अवेयरनेस आपको नहीं करना, आपको सिर्फ बैंकिंग अवेयरनेस करनी है। इंश्योरेंस अवेयरनेस आप तब करते हो जब आपका कोई इंश्योरेंस का एग्ज़ाम हो, तो अदरवाइज़ ये इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर मैं करूँगी मॉक टेस्ट। तो ये प्री लेवल का मॉक मैं दे रही हूँ I B P S P O का एंड ये मैं प्रैक्टिस मॉक से दे रही हूँ। तो ये वाला मॉक आप सभी दे सकते हो क्योंकि ये Free mock है। बहुत सारे बिगनर स्टूडेंट्स पूछते हैं कि वो मॉक कौन सा ले, तो देखो ये वाला Free mock है, आप अटेम्प्ट करना। इसमें आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना है एंड मॉक अटेम्प्ट करना है। आपको समझ आ जाएगा कि लेवल कैसा है। तो इस मॉक से आपको काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलेगा, आपको अपनी ऑल इंडिया रैंक भी पता चलेगी, आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो एंड आपको ये भी समझ में आएगा कि अभी आपकी प्रिपरेशन किस लेवल पे है। तो आपको अपनी वीकनेस समझ में आएगी, आपको अपनी स्ट्रेंथ समझ में आएगी, जिससे क्या होगा कि आप आगे के लिए अच्छे से इम्प्रूव कर पाओगे। तो एक चीज़ इसमें और बेस्ट है कि जब मॉक सबमिट हो जाएगा आपको डिटेल सोल्यूशन मिलेगा, जिससे आप देख सकते हो कि आपका कौन सा क्वेश्चन गलत हुआ है तो उसका एग्जैक्ट सोल्यूशन क्या होगा। तो ये चीज़ भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और ये टोटली Free mock है, तो सभी लोग ज़रूर अटेम्प्ट करना, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। इस मॉक का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट में पिन कर रही हूँ, जहाँ से आप डायरेक्ट इसको अटेम्प्ट कर पाओगे। तो मॉक अटेम्प्ट करने के बाद कुछ खाने के लिए बनाना था, तो ये मैं बीच के टाइम में बना रही हूँ, जिससे कि मेरा लंच एंड ब्रेकफास्ट दोनों हो जाए, मुझे बार बार किचन में ना जाना पड़े। तो मैं बना रही हूँ आलू पराठा, क्योंकि इससे मेरा टाइम थोड़ा बचेगा। अगर मैं सब्जी रोटी बनाऊँगी तो ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं यही बना लेती हूँ। और दही भी मेरे पास रखी हुई थी तो वो भी मुझे सही लगा कि यही बना लेती हूँ आज के लिए। बस अभी खाना खाने के बाद मैंने थोड़ी देर फ़ोन वगैरह देख लिया था। फिर मैंने एक रीजनिंग मेंस की क्लास की है। तो ये सारी क्लासेस मैं youtube से ही करती हूँ। youtube पे बहुत सारा कंटेंट है प्री एंड मेंस दोनों का, जहाँ से आप ईजिली जिस भी टीचर से देखना चाहो उनकी क्लासेस जब भी देखना चाहो आप देख सकते हो।
तो जब तक मैंने क्लास की है मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। फिर मैं अराउंड वन आवर सो गई थी, क्योंकि अगर मैं दिन में थोड़ा सा भी ना सोऊं ना तो रात को मुझसे बिल्कुल पढ़ा नहीं जाता। इसलिए मैंने सोचा मैं थोड़ी देर सो जाती हूँ ताकि रात को जो भी क्लासेस वगैरह देखनी है वो ईज़िली देख पाऊँ। उठने के बाद मैंने अपनी पढ़ने की जगह चेंज कर दी एंड ये मेरे लिए बहुत इफेक्टिव रहता है कि मैं जगह चेंज कर करके पढ़ूँ, तो इससे फोकस ज़्यादा अच्छा बनता है। एंड वरना एक ही जगह अगर बैठ के मैं पढ़ती हूँ तो मेरा मन नहीं लगता पढ़ने में। इसलिए मैं अभी शाम के टाइम में क्या करती हूँ, छत पे बैठ के पढ़ती हूँ, क्योंकि एक तो रूम में क्या होता है कि सिर्फ आपको दीवारें दिखती है और कुछ नहीं दिखता। लेकिन जब अगर आप बाहर खुले में पढ़ते हो तो आपको मतलब चीज़ें दिखती रहती हैं इधर उधर, तो उससे भी मन लगा रहता है। ऐसा आपको ऐसा नहीं लगता कि सिर्फ आप ही बैठे हो और कुछ भी नहीं है यहाँ पे। तो वो चीज़ मुझे ज़्यादा सही लगती है, इसलिए मैं शाम के टाइम में बाहर बैठ के पढ़ती हूँ। फिर मुझे एक क्वांट की क्लास करनी थी, तो मैंने बस यहाँ पे बैठ के वही क्लास ख़त्म की है। और ये वाली क्लास भी मेंस की क्लास है जो हर्षल अग्रवाल सर हैं उनके चैनल से मैंने की है। तो मैं देख लेती हूँ क्लास, कभी आशीष अरोड़ा सर की भी देख लेती हूँ मेंस के लिए हूँ, हर्षल अग्रवाल सर की भी देख लेती हूँ। ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि मुझे सिर्फ एक ही टीचर की देखनी है, क्योंकि मेरा मेन मोटो ये रहता है कि मुझे प्रैक्टिस करनी होती है, तो वो मैं मॉक से भी कर लेती हूँ या फिर किसी की भी क्लास से भी कर लेती हूँ। तो बस मैंने वही की है। फिर मैंने थोड़ी देर एक्सरसाइज वगैरह किया था एंड रात में भी मुझे खाना बनाना था, बट कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या बनाऊं। फिर ध्यान आया कि दाल तो पड़ी है, वही बना लेती हूँ, एक तो उसका ये है कि ईजिली बन जाएगी। बस फिर मैंने डिनर में दाल और रोटी बनाई। उसके बाद मैंने थोड़ा पॉडकास्ट वगैरह देख लिया, वॉक की थी इधर उधर, बस इस तरह से थोड़ा मन लग जाए इसके लिए कुछ देख लिया था। एंड देन फाइनली मैं पढ़ने बैठ गई थी। तो इस टाइम में वो सब क्लासेस करती हूँ जहाँ सिर्फ मुझे सुनना हो, मीन्स कम एफर्ट वाली क्लासेस, जैसे कंप्यूटर हुआ या फिर करंट अफेयर की रिवीजन, ये सब मैं करती हूँ। तो अभी मैं कंप्यूटर की एक मॉक क्लास देख रही हूँ और इसको ख़त्म करूँगी। उसके बाद अगर थोड़ा टाइम और मिला तो मुझे मार्च मंथ की जो है रिवीजन करनी है करंट अफेयर की, वो करूँगी। एंड बस कुछ ऐसा था मेरा दिन। I hope you like my routines. So okay guys, that's it for today. I hope you like this video. Thanks for watching. I will see you in my next video. Till then take care, bye.